Yeah, hello, good afternoon everyone. Yeah, again this is the continue video of chapter 7. Again chapter 7 is the separation of the substances. Here we will study activity 7. So in this activity we will study about use of more than one method of the separation. So यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे हमने सैंड और सॉल्ट का मिक्सचर लिया, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि हैंड पिकिंग से इनका सेपरेशन पॉसिबल नहीं है। तो हम एक बीकर लेंगे, उसके अंदर सैंड और सॉल्ट का मिक्सचर ऐड करेंगे, उसको अच्छे से स्टीर करेंगे, कुछ टाइम तक उस बीकर को छोड़ देंगे। आफ्टर सम टाइम हम ये देखेंगे कि जो सैंड है वो बॉटम के, जो बीकर की बॉटम में सेटल डाउन हो गई है। अब आप डिकेंटेशन प्रोसेस से, डिकेंटेशन और फिल्ट्रेशन मेथड से हम जो ये हमारा मिक्सचर है इसको सेपरेट करेंगे। ऑब्वियसली जो पानी है जिसमें सॉल्ट डिजोल्व हो गया है वो डिकेंटेशन प्रोसेस से हमने उसको दूसरे बीकर में हम उसको अलग कर लेंगे। अब जो पहले वाला बीकर है उसमें जो सैंड है वो नीचे रह गया था। अब जो हमने डिकेंटेशन प्रोसेस से जो लिक्विड सेपरेट किया है ऑब्वियसली उसके अंदर सॉल्ट डिजोल्व है। तो अब यहाँ से हमें ये सॉल्ट और वाटर दोनों को सेपरेट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जिस लिक्विड को हमने सेपरेट किया है, ट्रांसफ़र किया है, उसको हम एक कीटल में रख देंगे। यहाँ पे एक कीटल दिखाई है और इसका जो है लिड जो है हम क्लोज रखेंगे। अब इस कीटल को हम हीट करेंगे। जब हम इसको हीट करेंगे तो हम नोट करेंगे कि जो हमारा वाटर है वो इवेपोरेट हो रहा है और जो वाटर की स्टीम है वो इसके स्पाउट से यहाँ पे बाहर निकल रही हैं। हम एक प्लेट लेंगे, we will hold a plate in our hand और इस प्लेट के ऊपर हम कुछ आइस के टुकड़े रखेंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से जो आइस रखी है ये प्लेट को कूल करके रखेगी। तो अब जो स्टीम आ रही है कीटल से, क्योंकि कीटल को हम नीचे से कंटिन्यूसली हीट दे रहे हैं, तो यहाँ पे वाटर स्टीम आ रही है और ये जो वाटर स्टीम जब इस प्लेट के कांटेक्ट में आएंगी तो ये कूल होके लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगे और ये जो लिक्विड ड्रॉप्स हैं इनको हम इस कंटेनर में कलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक और प्रोसीजर यूज हुआ है जिसमें जो वाटर वेपर्स हैं they are converted into liquid and इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कंडेंसेशन। तो यहाँ पे कंडेंसेशन प्रोसेस से क्या हुआ कि अभी हमने इसको कंटिन्यूसली हीट किया, सारा पानी जब तक इवेपोरेट नहीं हो जाता है तो पानी उड़ के चला गया। अगेन कंडेंसेशन प्रोसेस से यहाँ इस पानी को हमने इस बीकर में कलेक्ट किया। कीटल के अंदर क्या रहेगा, कीटल के अंदर हमारा सॉल्ट रहेगा। तो अभी इसमें देखो कितने मेथड यूज हुए। सबसे पहले हमने सेडिमेंटेशन प्रोसेस देखा जिससे जो हमारा सैंड था वो बीकर की तलहटी में जम गया। सेकेंड प्रोसेस हमारा डिकेंटेशन था जिसमें जो हमने वो वाला लिक्विड सेपरेट किया वाटर के अंदर जिसमें सॉल्ट डिजोल्व था। थर्ड मेथड हमने इवेपोरेशन यूज किया जिससे हमारा पानी जो है वो इवेपोरेट हो गया पानी इवेपोरेट होके नीचे जो कीटल में सॉल्ट रह गया। और फोर्थ मेथड हमारा क्या है, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन से क्या हुआ कि जो हमारे वाटर वेपर्स थे वो अगेन लिक्विड में कन्वर्ट हो गए और इस लिक्विड को हमने इस बीकर में कलेक्ट कर लिया। So there are so many methods which we have used together for the separation of salt and sand. अब यहाँ पे पहेली एक और प्रॉब्लम खड़ी कर देती है। पहेली ने क्या किया कि वो बोल रही है कि मैं जब सॉल्ट और सैंड को सेपरेट कर रही हूँ तो मुझे और भी प्रॉब्लम आ रही है। उसने क्या किया, उसने एक पैकेट ऑफ सॉल्ट लिया और उसको थोड़े से सैंड में मिक्स कर दिया। अब ये जो हमने अब वो जो मेथड अभी हमने पढ़ा कि इस मेथड से हम सॉल्ट और सैंड को सेपरेट कर सकते हैं। अब इस मेथड को हम यूज करेंगे तो हमें बहुत डिफ़िकल्टी आएगी। तो अब हम कैसे जो है सेपरेट करेंगे, जो मतलब सॉल्ट है और जो हमने सैंड लिया है, how we will recover separately. तो अब ये देखिए, अब हमारा क्वेश्चन है कि can water dissolve any amount of substance. ये हमने पहले भी पढ़ा था कि जैसे हमने वाटर के अंदर सॉल्ट डिजोल्व किया तो अभी ये सॉल्ट जो है डिजोल्व हो जाएगा। पहले हमने मान लो, हम मान ले रहे हैं कि हमने आधा गिलास पानी लिया, उसमें हमने एक चम्मच सॉल्ट ऐड किया, ये एक चम्मच सॉल्ट हमारा पानी में डिजोल्व हो गया। फिर हम और सॉल्ट ऐड करेंगे, हम उसमें सॉल्ट जब तक ऐड करते जाएँगे जब तक कि हमें कुछ सॉल्ट पार्टिकल बॉटम में दिखने शुरू ना हो जाएं। अब जब जो सॉल्ट पार्टिकल आपको बॉटम में दिखाई दे रहे हैं, अब आप कितना भी उसको स्टीर करो आपका और सॉल्ट जो है वाटर में डिजोल्व नहीं होगा। मतलब इसका मतलब क्या हुआ है कि आपकी मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी लिमिट आ गई है कि half glass, half glass water के अंदर, half glass, half glass water के अंदर आप कितना अमाउंट ऑफ सॉल्ट उसमें डिजोल्व कर सकते हो, तो ये आपकी मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी लिमिट आ गई है। अब आप कितना भी उसमें सॉल्ट ऐड कीजिए आपका फर्दर उसमें डिजोल्व नहीं होगा। अब ये जो सॉल्यूशन है जिसमें मैक्सिमम अमाउंट ऑफ साल्ट आपका डिजोल्व हो गया है, तो इस सॉल्यूशन को हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। पहेली के साथ क्या हुआ होगा, पहले जब उसने बहुत सारा नमक ले लिया और जब उसने सैंड लिया तो उसको बहुत डिफ़िकल्टी आ रही थी कि वो जो है जो प्रोसीजर हमने पहले पढ़ा उससे सेपरेट नहीं कर पा रहे थे। तो उसके साथ क्या हुआ होगा, क्योंकि उसने नमक बहुत ज़्यादा ले लिया और इतना सारा नमक जो उसने बीकर में पानी लिया था उस पानी में डिजोल्व नहीं हो पा रहा था। अब वो कैसे सेपरेट करे, थोड़ा सोचो। अब एक तो ये काम कर सकते हैं कि आप पानी का अमाउंट बढ़ा दो, क्योंकि अगर आपके पास आधा गिलास पानी है उसमें वो सारा नमक डिजोल्व नहीं हो रहा, तो आप लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर लो जिसमें जितना जो सॉल्ट पहेली के पास है वो सारा उसमें घुल जाए। एक तो आपके पास ये मेथड है। दूसरा, मान लो आपके पास इतना सारा पानी नहीं है, you do not have sufficient quantity of water, तब आप क्या करेंगे? तो अब आपको कुछ और भी सोचना होगा क्योंकि हमें पहेली की हेल्प करनी है। तो अब हम एक्टिविटी नाइन के बारे में पढ़ेंगे।
अब आपको यहाँ पे एक और एक्टिविटी करनी है। क्या करेंगे, आपने एक बीकर लिया, उसमें वाटर लिया और उसके अंदर सॉल्ट मिक्स किया, और सॉल्ट जब तक मिक्स किया जब तक उसमें और सॉल्ट डिजोल्व होना बंद नहीं हो जाता। कहने का मतलब यह है कि आपका जब तक सैचुरेटेड सॉल्यूशन नहीं आ जाता तब तक आप वाटर के अंदर सॉल्ट मिक्स करते रहिए। उसके बाद जब आपका सैचुरेटेड सॉल्यूशन हो गया, उसके बाद आपने थोड़ा सा अमाउंट और सॉल्ट का उसमें ऐड कर दिया। अब आप क्या देखेंगे कि जो आपका सॉल्ट है वो जो बीकर की बॉटम में है आपको दिखाई देगा कि ये डिजोल्व नहीं हुआ है। अब आप बीकर को थोड़ा हीट कीजिए। जब आप हीट करेंगे तो आप ये देखेंगे कि जो सॉल्ट है आपका वो और सॉल्ट जो है वाटर में डिजोल्व हो गया है। अब आप इस हॉट सॉल्यूशन को कूल करके देखिए, दोबारा आप क्या देखेंगे, क्या बॉटम में आपका फिर से नमक आया है? थोड़ा सा सोच के बताइए। और ये जो एक्टिविटी है इससे हमें क्या पता चला कि हम वाटर के अंदर अगर हीटिंग प्रोसीजर यूज़ करेंगे तो और ज़्यादा नमक उसमें हम डिजोल्व कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमें ये देखना होगा, अब हम एक एक्टिविटी और देखेंगे, उसमें हमें क्या देखना है कि मान लो हम वाटर के अंदर अलग-अलग सब्सटेंसेस डिजोल्व कर रहे हैं, जैसे सॉल्ट और शुगर, तो क्या सारे जो सब्सटेंसेस हैं वो इक्वल अमाउंट में डिजोल्व होते हैं या फिर अलग-अलग अमाउंट में डिजोल्व होते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो ग्लास लेंगे, जो एक्टिविटी टेन की हम बात कर रहे हैं, और दोनों में हम हाफ हाफ कप पानी ऐड कर देते हैं। अब हम एक टीस्पून सॉल्ट लेंगे और उसको एक ग्लास में डालेंगे और उसमें जब तक उसमें हम उसको स्टिर करेंगे जब तक हमारा जो सॉल्ट है वो कम्प्लीटली डिजोल्व ना हो जाए। अब हम उसमें और सॉल्ट ऐड करेंगे one teaspoon at a time, और जब तक ऐड करेंगे जब तक हमें सैचुरेटेड सॉल्यूशन नहीं मिल जाए। अब हम क्या करेंगे, ये जो हम टेबल फाइव पॉइंट टू देख रहे हैं इसमें हम क्या करेंगे, जो पहला कॉलम है उसमें हम नाम ऑफ द सब्सटेंसेस लिखेंगे कि कौन सा substance like salt, sugar, name of the substance हम कॉलम वन में रखेंगे। और टेबल टू में हम ये नोट डाउन करेंगे कि कितने नंबर ऑफ स्पून्स हमने, अ, उस सब्सटेंस के ऐड किए हैं वाटर के अंदर जब तक हमें सैचुरेटेड सॉल्यूशन नहीं मिलता। तो जैसे हमने सॉल्ट का हमने यहाँ पे हम देखेंगे कि कितने नंबर ऑफ स्पून, सपोज करो हमारा आधा गिलास पानी था तो अब हमने थ्री स्पून ऐड किए और हमारा सॉल्यूशन सैचुरेटेड हो गया, मतलब इसके बाद हमारा नमक और पानी में नहीं घुल रहा है। अब सेम एक्सपेरिमेंट हम शुगर के साथ करेंगे। अगेन हम आधा कप पानी लिया, उसमें हमने वन टीस्पून शुगर ऐड किया, मान लो वो कम्प्लीटली डिजोल्व हो जाता है, फिर वन स्पून शुगर ऐड किया, तो हम देखेंगे कि सपोज करो यहाँ पे हमारा आ जाता है टू, कि हमने टू स्पून शुगर ऐड किया, उसके बाद हम और शुगर ऐड करेंगे तो हमारा पानी में डिजोल्व नहीं हो रहा है। तो यहाँ से हम क्या देखेंगे, इस एक्टिविटी से हम ये पता कर सकते हैं कि जो डिफरेंट सब्सटेंसेज हैं वो डिफरेंट अमाउंट में वाटर में डिजोल्व होते हैं। सो, इस चैप्टर में हमने जो सेपरेशन मेथड है वो स्टडी किए, एक सॉल्यूशन को कैसे प्रिपेयर किया जाता है जब हम एक सब्सटेंस को एक लिक्विड में डिजोल्व कर देते हैं, और कैसे एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन हमें मिलता है। So this is all about this chapter and thanks for watching the video. जय हिंद।